नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं यूटूब चैनल अमेठी बलाग और मैं हूं अंकुर तिवैडी तो आज भाईया हम आपको बताएंगे देखें इस समय कच्चे आमों को जो है सीजन चल लहा है कच्चे आम को कई से पकाना है इसको अब हम आपको बताएंगे यह मार्केट में यह पाउडर आपको मिल जाएगा इसका नाम है सिपला पाउडर इसको ऐसे इसमें डाल दो ऐसे और आम को एक घंटे में पका देता है और इस परिट्टीट को हम ऐसे रख देंगे एक इसा रखेंगे इसका नाम है बहाइं सिपला पाउडर को हम हम जा करेंगे इसमें डालेंगे यह चुंचोंति आवा जा रही तन्में और चाकों से अइसे इसे लिए रगड़ लेंगे और इसके ऊपर जो है ऐसे इसी चाको से इसका रसर में लगा दूनगा पूरे में और इसको जो है यह कच्चा आम है आप देख सकते हैं इसको में काट देता हूं ताकि आप लोग देखने हैं कि यह कच्चा है नहीं तो आप लोगों यह लगे कि पक्का था कि पूरा कच्चा हम है कुभे काट के दिखा रहा हूँ ऑफ मैं यह पूहता है जो है कच्चा है देखें इस अब कर दिया है और अब मैं यह guys में लगा करहें सैंट्रृ जो है हम आइसे करके और च capturing दो खंटे वाद हम पका हुआ मिलेगा तो आईये फिर देखते हैं दो घंटे बाद को दो घंटे बाद जो है हमने इसको उठाया है अब देखते हैं ये अब देखो ये पका हो एकदम जो है मालूम पढ़ रहा है कि पक गया दो घंटे बाद अब मैं इसको फाण के देखता हूं ये देख सकते हैं किस प्रकार से कितना अच्छा ये पक गया है ये तो इसी तरह य यह देख सकते हैं पूरा पक गया पक्ते तो इस तरह से आप दो घंटे के अंदर आमखो पका सकते हैं और इस लिंक हमको डिस्करप्संगमे देखा लिए तो आपको मिल जाएगा अपlave कर 우리는 आउडर के लिए और हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें तथा जो है वीडियो को लाइक करेंगे फिर मिलेंगे ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के साथ तब तक के लिए आप अपने दोस्त अंकुरतिवारी को दीदी जाजत और आप देखते रहें यूट्यूब चैनल अमेठी ब्लाग है कि वह बड़ा स्वादेश्ट है तो दो घंटे में इस तरह से आप आम को पका सकते हैं तो भाईया इसी तरह से आप इसको चैनल में मैं दे दूंगा इस पावडर का नाम तो आप देख लीजिए गा और कमेंट कर दीजिए गा पावडर चाहिए तो जेकते रहे हैं यूट्यूब चैनल अमेठी ब्लाग